नमस्कार साथियों, आज हम meerabai जी के पदों की व्याख्या करने वाले हैं। MHD 01 के पाठ्यक्रम में कुल 8 पदों को शामिल किया गया है, बाकी पदों से व्याख्या नहीं पूछी जाती है। आज हम प्रयास करेंगे इस पूरे वीडियो में इन 8 पदों की व्याख्या कर पाएँ। यहाँ पर आप meerabai के बारे में विशेष जानकारी देख सकते हैं। इस पीडीएफ को मैंने ignou की वेबसाइट से डाउनलोड किया है। हम ignou को धन्यवाद देना चाहते हैं कि उन्होंने सभी विद्यार्थियों के लिए और पाठकों के लिए इस पीडीएफ को निःशुल्क रूप से अपनी वेबसाइट पर उपलब्ध करवाया है। आप यहाँ meerabai के बारे में बहुत सारी जानकारी पढ़ सकते हैं। ये पूरी जानकारी ignou की पाठ्य पुस्तक में दी गई है। वैसे भी meerabai जी का जो नाम है वो हमारे लिए अपरिचित नहीं है। बचपन से हम इनके बारे में सुनते हुए आए हैं। हमारी जो स्कूल की पाठ्य पुस्तकें होती हैं उनमें भी मीरा के पद हमने पढ़े हैं। साथ में आज भी मीरा के पदों को भजन के रूप में गाया जाता है, तो कहीं ना कहीं हमने इनके भजन अवश्य सुने होंगे। यहाँ पर बताया जा रहा है कि meerabai का जो जन्म है वो राजस्थान के एक गाँव में होता है जिसका नाम क्या है, कुड़की। मीरा के दादा का नाम दूधा जी था और उनके पिता का नाम रतन सिंह था। 4-5 साल की उम्र में ही मीरा की माँ की मृत्यु हो जाती और हम देख सकते हैं कि जिस बच्चे के सर से माँ का साया उठ जाता है उसका पालन पोषण कैसे होता है। लेकिन उनके दादाजी बहुत अच्छे होते हैं। माँ की मृत्यु के बाद उनके दादाजी राव दूधाजी उनको कुड़की बुला लेते हैं और राव दूधाजी जो थे वो धार्मिक प्रवृत्ति के थे और उनके जीवन का प्रभाव सीधा-सीधा मीरा के ऊपर देखा जा सकता है। उन्होंने अपने बचपन में बहुत सारी धार्मिक बातें अपने दादाजी से सुनी और उनका जो मन था वो भगवान श्री कृष्ण की भक्ति में पूरी तरह से लीन हो जाता है। बचपन से ही उन्होंने मान लिया था कि मेरे जो दुल्हा हैं जिससे मैं विवाह करूंगी वो भगवान श्री कृष्ण होंगे। खेल खेल में, बालपन में, लड़कपन में ये बात उन्होंने कही थी। किस तरीके से ये बात उनकी नियति बन जाती है। बड़े होने के बाद जब उनका विवाह होता है और उनके पति की असमय मौत हो जाती है, बहुत कम समय उनके पति उनके साथ रहते हैं और विधवा का जो जीवन है वो उनको बिताना पड़ता है। लेकिन जो सामंती समाज है उसमें बहुत सारे नियम थे और उन नियमों का पालन करना मीरा के लिए असंभव हो गया था। उनको अनेक प्रकार से प्रताड़ित किया जाता था और इन सभी बंधनों को छोड़कर वो अपने आप को भगवान श्री कृष्ण के चरणों में समर्पित कर देती है, उन्हीं को अपना पति मान लेती है। समाज में इनका बहुत विरोध होता है और समाज में जो स्त्री की स्थिति है वो तो और भी दयनीय थी। बहुत साल पहले की हम बात कर रहे हैं। आज के समाज को अगर हम देखते हैं, अगर कोई युवती है वो शादी नहीं करती है तो समाज में रहना कितना मुश्किल हो जाता है। आसपास के लोग ताने दे देकर माँ बाप को परेशान करना शुरू कर देते हैं और अगर कोई विधवा है तो विधवा का रहना भी उतना ही मुश्किल हो जाता है, दुर्भर रह जाता है। धीरे धीरे परिस्थितियाँ बदल रही हैं, लेकिन इतनी भी आज नहीं बदली हैं। आज भी हम खबरों के माध्यम से देखते हैं कि बहुत सारी बालिकाएं जो हैं राजस्थान की, वो श्री कृष्णा से विवाह कर लेती हैं और पूरे विधि विधान के साथ विवाह करती हैं, क्योंकि उनको पता है समाज में पुरुष के जो अधिकार हैं, स्त्री के जो अधिकार हैं वो बिल्कुल भिन्न हैं। समाज में अगर पुरुष संन्यास लेना चाहता है, विवाह नहीं करना चाहता, तो एक साधारण सी बात है, थोड़ा बहुत कष्ट होता है। लेकिन अगर एक युवती जिसकी अभी शादी नहीं हुई है, अगर वो ये कहती है कि उसको विवाह नहीं करना है, उसको संन्यास लेना है, तो इस बात को स्वीकार करना आज भी बहुत ही मुश्किल है।
इसलिए बहुत सारी राजस्थान की जो बालिकाएं हैं वो विवाह कर लेती हैं, विधि विधान से विवाह कर लेती हैं कि उनको किसी पुरुष के साथ विवाह नहीं करना, भगवान श्री कृष्ण को ही अपने पति रूप में स्वीकार कर लिया है और भगवान की मूर्त के साथ ही वो विवाह बंधन में बंध जाती हैं। और इस तरीके से आज भी हम इस प्रथा को देखते हैं। मीरा के दादाजी की भी मृत्यु हो जाती है और उसके बाद उनका विवाह किया जाता है। विवाह महाराणा सांगा के पुत्र कुंवर भोजराज के साथ होता है। उनके पति अच्छे होते हैं, परिवार भी अच्छा होता है, लेकिन असमय उनके पति की मृत्यु हो जाती है। बहुत कम समय उनको अपने पति के साथ बिताने को मिलता है और असमय पति की मृत्यु होने के बाद वैधव्य जीवन उनको जीना पड़ता है और किस तरह की विषम परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है, उन सभी के बारे में बहुत ही मार्मिक वर्णन उन्होंने अपने पदों में किया है। उनके पद राजस्थानी भाषा से परिपूर्ण हैं क्योंकि वो राजस्थान की थी, लेकिन वो साधुओं का संग करने लगी थी, साधु संतों के साथ रहने लगी थी। इस कारण से ब्रज भाषा के शब्द भी उनकी राजस्थानी भाषा में मिल गए हैं। और उनकी जो भाषा है बहुत ही आसान है, एक बार थोड़ा ध्यान लगाकर हम पढ़ लेते हैं तो हमारे लिए समझना मुश्किल नहीं होगा। अब वे अपना सारा समय अपने आराध्य श्री कृष्ण के ध्यान और पूजा में लगाने लगी। मीरा अपने आप को पारिवारिक बंधनों से मुक्त कर लेती है और पूरी तरह से भगवान श्री कृष्ण में लीन हो जाती हैं। उनके परिजनों को ये बात पसंद नहीं आती, अनेक प्रकार के प्रतिबंध उनके ऊपर लगाए जाते हैं। उनका जीवन बहुत ही संघर्षों से भरा हुआ होता है, लेकिन अंत में मीरा सबको छोड़ देती है, अपने घर बार को छोड़ देती है और साध्वी का जीवन अपना लेती है। कृष्ण भक्ति करते हुए वृंदावन, मथुरा और द्वारका में उनका अंतिम समय बीतता है और उनकी मृत्यु वहीं पर हो जाती है। मीरा की रचनाएं आप यहाँ पर देख सकते हैं। रसी जी को मोहरो, क्योंकि राजस्थानी भाषा है, गीत गोविंद की टीका, राग गोविंद, सोरठा के पद, meerabai का मलार, गरवागी और फुटकर पद, कुछ फुटकर पद भी उनके मिलते हैं। फुटकल जो पद हैं इनकी प्रामाणिकता सर्वाधिक मानी जाती है, यानी कि ये उन्हीं के द्वारा लिखे गए हैं। कुछ पदों में कहीं ना कहीं थोड़ा संदेह होता है कि ये उन्हीं के पद हैं या उनके पद नहीं हैं। वैसे तो किसी भी स्त्री के लिए समाज में इस तरह का कदम उठाना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन राजपूत समाज में स्त्रियों के ऊपर अनेक प्रकार के बंधन हैं और इस तरह का कठिन कार्य जो उन्होंने किया है, कठिन उन्होंने अपने जीवन में निर्णय लिया है, वो बहुत ही मुश्किल है। उनके पदों में स्त्री की व्यथा को भी दिखाया गया है। मीरा ने अपने दुख के साथ साथ उस समाज के समकालीन स्त्रियों के दुख को भी अपने पदों में प्रकट किया है। डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी ने मीरा की कविताओं पर अत्यंत मार्मिक टिप्पणी की है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। meerabai की कविता भी भक्ति आंदोलन, उसकी विचारधारा और तत्कालीन समाज में नारी स्थिति से उनकी टकराहट का प्रतिफलन है। ये प्रतिफलन उस मानवीयता में प्रकट हुआ जो अपने समय की धार्मिक साधनाओं के ही सहारे रूपायित हो सकती थी। ऐसा माना जाता है कि रैदास जी meerabai के गुरु बने, उन्होंने उनका मार्गदर्शन किया। और साथ में जब हम तुलसीदास जी के पद पढ़ रहे थे तो हमने एक पद पढ़ा था कि मीरा बहुत ही दुखी हो जाती है, जो विषम परिस्थितियां, जो संघर्ष वो अपने जीवन में झेल रही थी और उससे दुखी होकर वो पत्र रूप में तुलसीदास जी को अपनी पीड़ा के बारे में बताती है और अपनी दुविधा के बारे में बताती है कि आप मेरा मार्गदर्शन कीजिए।
तो तुलसीदास जी उनको सुझाव देते हैं कि जो भी सगे संबंधी हैं, जो भी तुम्हारे अपने रिश्तेदार हैं, अपने घर परिवार के सदस्य हैं, उनको उसी भांति छोड़ देना चाहिए, क्योंकि वो अगर भगवान भक्ति में तुम्हारे पथ के बाधक बन रहे हैं, जैसे भरत ने अपनी माता को छोड़ दिया, प्रहलाद ने अपने पिता को छोड़ दिया, और ऐसे बहुत सारे उदाहरण तुलसीदास जी ने उनको दिए थे, यानी कि सच्चा साथी वही है जो ईश्वर भक्ति में तुम्हारा साथ निभाए। यहाँ पर आप मीरा के पदों के बारे में संक्षिप्त रूप में जानकारी देख सकते हैं। सारे जो पद हैं वो नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन यहाँ पर जो पुस्तक है उसमें सभी पदों के बारे में एक एक दो दो पंक्ति में संक्षिप्त जानकारी दी गई है। यहाँ पर मीरा के पद आप देख सकते हैं। एक से पाँच पदों की व्याख्या आपकी परीक्षाओं में नहीं पूछी जाती है। छठा और सातवां जो पद है उनकी व्याख्या पूछी जाती है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं छठे पद की हम व्याख्या करने वाले हैं। संकेत रूप में आप देख सकते हैं प्रेमा भक्ति। प्रेम पूर्वक meerabai भगवान श्री कृष्ण की भक्ति यहाँ पर करती है। किस प्रकार से उन्होंने इस पद में भगवान श्री कृष्ण के प्रति अपने एकनिष्ठ प्रेम का संकेत दिया है। भगवान श्री कृष्ण का दूसरा नाम नटराज भी है। नृत्य कला उनको बहुत पसंद है, इसीलिए मीरा क्या करती है, भगवान श्री कृष्ण के सामने नाच नाच कर, नृत्य कर करके उनको रिझाने का प्रयास करती है, उनको खुश करने का प्रयास करती है। तो यहाँ पर मीरा कहती है, महागिरधर आंगा आंगा नाचिरी। आंगा क्या होता है? आगे, सामने। महा यानी कि मैं। यहाँ पर राजस्थानी भाषा है, थोड़ा सा आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। महागिरधर आंगा आंगा नाचिरी। आंगा क्या होता है? आगे। मैं गिरधर के सामने, भगवान श्री कृष्ण के सामने क्या कर रही हूँ? नृत्य कर रही हूँ, नाच रही हूँ, और नाच नाच के उनको मैं क्या करना चाहती हूँ? रिझाना चाहती हूँ, प्रसन्न करना चाहती हूँ। क्योंकि भगवान श्री कृष्ण रसिक शिरोमणि है, नटराज हैं, नृत्य कलाओं में निपुण है, और नृत्य कला से मैं उनको प्रसन्न करना चाहती हूँ। नाच नाच महा रसिक रिझावा। रसिक यानी कि जो भगवान श्री कृष्ण हैं वो रसिक शिरोमणि कहे जाते हैं। रिझावा यानी कि उनको खुश करने का प्रयास कर रही हूँ। नाच यानी कि नाच नाच कर, नाच नाच महा रसिक रिझावा, नाच नाच कर मैं भगवान श्री कृष्ण को जो रसिक शिरोमणि है उनको मैं रिझाना चाहती हूँ, प्रसन्न करना चाहती हूँ। प्रीत पुरातन जांचारी, पुरातन यानी कि बहुत पुरानी, जन्म जन्मों का हमारा जो प्रेम है, जांचारी, इसकी जांच परख मैंने कर ली है। भगवान श्री कृष्ण के प्रति जो मेरा प्रेम है वो अनायास ही उत्पन्न नहीं हुआ है मेरे मन में, ये तो बहुत पुरानी प्रीत है, जन्म जन्मों का हमारा बंधन है और इसकी जांच परख मैंने कर ली है, इसकी परीक्षा मैंने कर ली है और ये बात बिल्कुल सही है। श्याम प्रीतरी बांध घुंघरिया मोहन महारो साचारी। श्याम प्रीतरी, श्याम के प्रीत रूपी घुंघरुओं को बांधकर मोहन महारो साचारी, साचारी यानी कि सच्चा है, मेरा मोहन है वही सच्चा है और उनके प्रीत के घुंघरू बांधकर उनके सामने मैं नाच रही हूँ, उनकी भक्ति मैं प्राप्त करना चाहती हूँ, उनका प्रेम मैं प्रतिदान के रूप में प्राप्त करना चाहती हूँ। मैं तो उनको प्रेम करती ही हूँ, ये जन्म जन्म का बंधन है, जन्मों से मैं उनके प्रेम में बावरी हूँ, लेकिन वो भी मुझसे प्रेम करें, मेरे प्रेम का प्रतिदान दें, इसके लिए मैं उनको रिझाने का प्रयास कर रही हूँ। लोक लाज कुलरा मर्यादा, लोक लाज और कुलरा, कुलरा यानी कि कुल की मर्यादा, मर्यादा यानी कि मर्यादा, कुल की जो मर्यादा है उसको मैंने छोड़ दिया है। जगमा ठेकना राख्यारी, जगमा ठेकना राख्योरी, ठेक क्या होता है? एकमात्र। वही इस जग में, इस संसार में मेरे एकमात्र सहारे हैं, उन्हीं को मैंने अपने मन में रखा है। बाकी जो कुल की मर्यादा है, लोक लाज है, उस सभी को मैंने त्याग दिया है। भगवान श्री कृष्ण की भक्ति को मैंने अपने मन में बसा लिया है। प्रीतम पल क्षण ना बिरारावा, मैं अपने प्रीतम को एक पल के लिए भी, एक क्षण के लिए भी नहीं भुला सकती। मीरा हरि रंग राचारी, राचारी यानी कि रंग जाना, पूरी तरह से डूब जाना, अनुरक्त हो जाना। मीरा हरि के रंग में पूरी तरह से डूब गई है, मीरा हरि की भक्ति में पूरी तरह से समर्पित हो गई है। भगवान श्री कृष्ण के ध्यान में इतनी मग्न हो गई है कि वह एक पल भर के लिए भी उनको भुलाना नहीं चाहती। प्रीतम पल क्षण ना बिरारावा, मैं अपने प्रीतम को, भगवान श्री कृष्ण को एक पल के लिए भी नहीं भूलना चाहती, एक पल के लिए भी मैं उनको अपनी आँखों से, अपने नेत्रों से, अपने हृदय से दूर नहीं करना चाहती। मैं उनके रंग में पूरी तरह से रंग चुकी हूँ, उनमें अनुरक्त हो चुकी हूँ, उनकी भक्ति में पूरी तरह से डूब चुकी हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं मीरा माधुर्य भाव की भक्ति करती है, भगवान श्री कृष्ण को पूर्ण रूप से स्वीकार कर लेती है, अपने पति रूप में स्वीकार कर लेती है। उनका अनन्य प्रेम भाव यहाँ पर हम देख सकते हैं। लोक लाज की चिंता वो नहीं करती है, वो लोक लाज और कुल की मर्यादा को पूरी तरह से त्याग चुकी है, केवल भगवान श्री कृष्ण को अपने मन में बसा चुकी है। आगे सातवां जो पद है उसकी व्याख्या भी पूछी जाती है। कृष्ण के प्रति निष्ठा यहाँ पर meerabai जी दिखाती है और क्या कहती है, meerabai कहती है महारारी गिरधर गोपाल दूसरा ना कुया। कुया यानी कि कोई भी, दूसरा कोई भी नहीं है। महारा तो मेरा तो केवल गिरधर गोपाल है, दूसरा मेरा कोई भी सहारा नहीं है। दूसरा ना कुया साधा सकल लोक जुया। जुया क्या होता है? देख लेना। सकल यानी कि पूरे के पूरे लोक को खोज कर मैंने देख लिया है, मेरा दूसरा कोई नहीं है, एकमात्र भगवान श्री कृष्ण ही मेरा सहारा है। उनके बिना इस संसार में कोई दूसरा मेरा हितैषी नहीं है। सभी मेरे वैरी बन गए हैं, मेरे जो भाई बंधु हैं, परिवार के जन हैं, उन सबको मैंने छोड़ दिया है, केवल भगवान श्री कृष्ण को ही मैंने अपनाया है। भाया छांड्या बंधा छांड्या, meerabai कहती है कि मैंने अपने भाई बंधुओं को छोड़ दिया है, बंध्या छाड़ा बंधुओं को मैंने छोड़ दिया है, संज्ञा सुया और जो संगी साथी थे उन सभी को मैंने क्या कर दिया है, छोड़ दिया है। साध्या ढिक बैठ बैठ लोक लाज खुया, और साधुओं के संग, साधु संतों का संग कर करके उनके साथ बैठ बैठ कर लोक लाज खुया, लोक लाज को मैंने खो दिया है। अब मुझे किसी प्रकार की लोक मर्यादा मुझे सताती नहीं है, मान मर्यादा के बंधन मैंने तोड़ दिए। भगत देखा राजी हैया, और जब मैं साधु संतों को देखती हूँ, भक्तों को देखती हूँ, भगवान श्री कृष्ण के भक्तों को देखती हूँ, उनके साथ समय बिताती हूँ, तो मैं बहुत ही राजी हो जाती हूँ, खुश हो जाती हूँ। जगत देखा रुइया, रुइया यानी कि रोना, और जगत को जब मैं देखती हूँ, सांसारिक मोह माया के बंधन में बंधे हुए मैं अपने रिश्तेदारों को देखती हूँ, इस संसार के लोगों को देखती हूँ, तो मुझे रोना आता है, मुझे बहुत ही दुख होता है। असवा जल सींच सींच प्रेम बेल बुया, आंसुओं के जल से सींच सींच कर मैंने इस प्रेम की बेल को बोया है, इस प्रेम की बेल को मैंने बड़ा किया है। जिस प्रकार कोई माली किसी बेल को सींचता है, पानी डालता है, तो मैंने पानी से नहीं बल्कि अपने आंसुओं से, मैंने अपनी पीड़ा से, मैंने अपने आंसुओं की पीड़ा के जल से सींच सींच कर भगवान श्री कृष्ण की भक्ति की इस बेल को मैंने बड़ा किया है। अब किसी भी कीमत पर इस बेल को मैं नष्ट नहीं कर सकती। अब ये आगे पल्लवित होती रहे, पुष्पित होती रहे, मेरी यही कामना है। मैं अपने आंसुओं से इसे हमेशा सिंचित करती रहूँगी, अपनी भक्ति से हमेशा इसे बड़ा करती रहूँगी। दद मथ घृत काढ़ लया डार दया छुया। दद यानी कि दही को, मथ यानी कि मथ का, घृत यानी कि घी, काढ़ लया यानी कि निकाल लिया है, डार दया छुया और जो छाछ है उसको मैंने नीचे डाल दिया है। जिस प्रकार दही को मथने के बाद घी को निकाल लेते हैं और बाकी जो छाछ होती है उसको छोड़ देते हैं, उसका त्याग कर देते हैं, वैसे ही लोक लाज के बंधनों को मैंने छोड़ दिया है। जो भी भाई थे, संगी साथी थे, रिश्तेदार थे, उन सभी को मैंने छोड़ दिया है। केवल भगवान श्री कृष्ण की भक्ति रूपी घी को मैंने अपने जीवन में अपना लिया है। राणा विसरो प्यालो भेजा पिय मगन हुआ। और राणा जी ने मेरे लिए विष का प्याला भेजा था। इस बात की मुझे जानकारी थी कि वो मेरा बुरा चाहते हैं, मेरे लिए विष का प्याला भेजा था, मुझे मारने के लिए प्रयास किया था। पिए मगन हुआ, लेकिन मैंने उसको मगन होकर, मस्त होकर पी लिया, क्योंकि जाके राखो सैया मार सके ना कोई, क्योंकि मुझे अपने भगवान श्री कृष्ण की भक्ति पर पूरा विश्वास था। अगर मैं मर भी गई तो उनके चरणों में विलीन हो जाऊंगी, अगर मैं जीवित रही तो उनके चरणों की भक्ति करती रहूँगी। मीरा री लगन लाग गया होना हो जो हुआ। तो मीरा को लगन लग गई है, भगवान श्री कृष्ण की भक्ति की लगन लग गई है, पूरी तरह से उसमें वो डूब गई है। जो होगा वो होगा, यानी कि वो मेरे वश में नहीं है। होना हो जो हुआ, तो जो आगे होगा, जो घटित होगा, उसके ऊपर मेरा नियंत्रण नहीं है। मैं सिर्फ अपने भगवान की भक्ति को कर सकती हूँ, अपने मन को नियंत्रित कर सकती हूँ। जिस प्रकार राणा ने मेरे लिए विष भेजा, बहुत सारे दंड मुझे मिले, बहुत अपयश, अपकीर्ति, मेरी निंदा हुई, मेरा अपमान किया गया, मुझे चरित्रहीन तक कहा गया, तो इसके ऊपर मेरा वश नहीं है। मैं केवल भगवान श्री कृष्ण की भक्ति कर सकती हूँ, उनके चरणों में पूरी तरह से समर्पित हो गई हूँ। अब मुझे किसी बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आगे आठवां पद भी व्याख्या के लिए पूछा जाता है और यहाँ पर संकेत बिंदु में आप देख सकते हैं कृष्ण को प्रसन्न करना। तो मीरा किसी भी कीमत पर उनकी भक्ति करना चाहती है, उनको प्रसन्न करना चाहती है, उनके दिव्य रूप के दर्शन करना चाहती है। पूरी तरह से वो सांसारिक बंधनों से मुक्त हो चुकी है, पूरी तरह से भगवान श्री कृष्ण की भक्ति में उनका अगाध प्रेम हम यहाँ पर देख सकते हैं। उनके पदों में श्री कृष्ण के प्रति उनके अनन्य प्रेम और भक्ति को हम यहाँ पर महसूस कर सकते हैं। meerabai इस पद में कहती है, माई सांवरे रंग राची, राची यानी कि रंग जाना पूरी तरह से, माई यानी कि हे माता, माई सांवरे रंग राची, हे माता मैं तो सांवरे के रंग में, श्याम के रंग में पूरी तरह से रंग गई हूँ, उनकी भक्ति में पूरी तरह से मैं अनुरक्त हो गई हूँ, भक्ति में लीन हो गई हूँ।
साज सिंगार बांध पग घुंघरू लोक लाज तज नाची। साज सिंगार मैंने कर लिया है पूरा और अपने पैरों में घुंघरू बांध लिए हैं, प्रीत के घुंघरू बांध लिए हैं और लोक लाज जो है, लोक मर्यादा जो है, उसको मैंने तज नाची, तज यानी कि छोड़कर, नाची यानी कि मैं नाच रही हूँ, मैं मदमस्त हो रही हूँ, उनकी भक्ति में पूरी तरह से मैं लीन हो गई हूँ, बावरी हो गई हूँ और मैं नाच रही हूँ, मगन होकर नाच रही हूँ। गया कुमत लया साधा संगत श्याम प्रीत जग साची। गया कुमत, जो मेरी कुमति थी, गया कुमत, कुमत क्या है? अज्ञान। जो मेरे अंदर अज्ञान था, जो मेरा अज्ञान था वो अब दूर हो गया है। अब मुझे अपना रास्ता दिखाई दे रहा है, मुझे आगे क्या करना है। बीच में मेरा मन भ्रमित हो गया था, मुझे ज्ञान नहीं था। गया कुमत, मेरी जो कुमति है वो चली गई है, जो मेरा अज्ञान है वो चला गया है। लया साधा संगत, और साधु संतों की मैंने संगत ले ली है, उनका संग मैं करने लगी हूँ, उनके साथ मैं भगवान श्री कृष्ण की भक्ति करने लगी हूँ और ये जो भक्ति है मुझे बहुत ही रुचिकर लग रही है। श्याम प्रीत जग सांची, और श्याम की प्रीत जो है वो इस संसार में सांची है, बाकी पूरा संसार क्या है? झूठा है। गाया गाया हरि गुण निस्दिन, निस्दिन यानी कि दिन रात मैं भगवान हरि के गुण गा रही हूँ, उनके गीत गा रही हूँ, उनकी भक्ति में मग्न होकर नाच रही हूँ। काल ब्यालरी बाँची, काल ब्यालरी बाँची, काल रूपी जो सर्प है, ब्याल क्या होता है? सर्प होता है। काल यानी कि जन्म मरण का जो बंधन है, काल है, मृत्यु है, री बाँची, उससे मैं बच गई। भगवान श्री कृष्ण की दिन रात भक्ति करने के कारण मैं काल रूपी सर्प से बच गई हूँ, मैं काल रूपी सर्प से बच गई हूँ, जन्म मरण के बंधन से मुक्त हो गई हूँ। श्याम बिना जग खारा लग गया, भगवान श्याम के बिना ये जग खारा लगता है, खारे पानी के समान मुझे लगता है। श्याम बिना जग खारा लग गया, श्याम के बिना ये पूरा संसार मुझे खारा लगता है, कड़वा लगता है, खारे पानी के समान लगता है। और आप याद कर सकते हैं सूरदास जी की जो गोपियां हैं वो भी यही कहती हैं कि हम अपने मीठे दूध को छोड़कर खारा पानी नहीं पीना चाहती। जो तुम्हारी योग साधना की बातें हैं वो खारे पानी, तुम्हारी योग साधना की जो बातें हैं हे उद्धव, वो कुएं के खारे पानी के समान है। तो यहाँ पर पूरा संसार मीरा को कैसा लगता है? खारा लगता है। जगरी बाता काची, और जग की सारी जो बातें हैं वो कच्ची लगती हैं, यानी कि निरर्थक लगती हैं, अर्थहीन लगती हैं, अनुपयोगी लगती हैं। मीरा श्री गिरधर नट नागर भक्ति रसीली जांची। meerabai कहती है कि संसार की जो बातें हैं वो कच्ची हैं, निरर्थक हैं। केवल गिरधर नागर, नट नागर, जो गिरिधर हैं, जो नट नागर हैं, जो भगवान श्री कृष्ण हैं, उनकी जो भक्ति है वही रसीली है, वही मेरे मन में जच गई है, मेरे मन में बस गई है, वही मुझे अब भाती है, वही मुझे अब आनंद देने वाली लगती है। बाकी सभी चीज़ें मेरे लिए क्या हैं? व्यर्थ हैं। तो हम देख सकते हैं सभी पदों में मीरा की जो एकनिष्ठ भक्ति है, जो अनन्य भक्ति है, उसका पुट हम यहाँ पर देख सकते हैं। राजस्थानी मिश्रित ब्रज भाषा यहाँ पर प्रयोग की गई है, माधुर्य गुण की भक्ति की गई है, अनुप्रास रूपक अनेक अलंकारों का यहाँ पर प्रयोग किया गया है। भाषा बहुत सुंदर बन पड़ी है। कृष्ण को प्रसन्न करने के लिए मीरा अनेक प्रयास करती है, हर वो प्रयास करना चाहती है जिससे गिरधर खुश हो जाएं, जिससे नट नागर खुश हो जाएं। आगे आप दसवां पद देख सकते हैं। कृष्ण के प्रति पूरा समर्पण यहाँ पर meerabai दिखाती है और किस तरह से यहाँ पर वो कहती है कि मैंने तो भगवान श्री कृष्ण को मोल ले लिया है।
सबके सामने ढोल बजाकर पूरे खुले में स्पष्ट रूप से मैंने कह दिया है कि भगवान श्री कृष्ण मेरे पति हैं और मैं उनकी पत्नी हूँ। किसी प्रकार की लोक लाज मुझे नहीं लगती है, कुल की मर्यादा का अब मुझे ध्यान नहीं है। तो यहाँ पर मीरा कहती है, कृष्ण के प्रति पूरा समर्पण दिखाते हुए कहती है, मायरी महालिया गोविंदा मोल, कि हे माई, हे माता, मैंने गोविंदा को, गोविंद को मोल ले लिया है, खरीद लिया है। थे कहिया ठाणे ठाणे क्या होता है? छुप कर, छिप छिप कर। तुम कहती हो कि मैंने छिप छिप कर भगवान श्री कृष्ण की भक्ति की है, छिप छिप कर उनको मोल लिया है, लेकिन ऐसा नहीं है। महाकाचोडे लियो बजंता ढोल। मैंने क्या किया है? पूरे खुले में स्पष्ट रूप से सबके सामने बजंता बजाते हुए, ढोल बजाते हुए भगवान श्री कृष्ण के नाम को ले लिया है, उनकी भक्ति में अपने आप को पूरी तरह से समर्पित कर दिया है। तुम कहती हो कि तुमने छुप कर भगवान श्री कृष्ण से प्रेम किया है, लेकिन ऐसा नहीं है। थे कहिया मुँह होदे मुँह होदे क्या होता है? महंगा। तुम कहती हो कि ये बहुत ही महंगा सौदा है, ये सौदा जो तुमने किया है, भगवान श्री कृष्ण का नाम जो लिया है, उनको मोल ले लिया है, ये बहुत ही महंगा सौदा है। महा कहिया सस्तो, मैं कहती हूँ ये बहुत ही सस्ता है। लियारी ताज़ा तोल, मैंने इसको बहुत ही तोल मोल करके, मैं कहती हूँ कि मैंने बड़े ही सस्ते में तराजू में तोल कर, खूब सोच समझ कर, विचार करके ये मैंने फैसला लिया है। मैंने भगवान श्री कृष्ण का नाम ले लिया है। तन वारा महाजीवन वारा वारा अमोलक मोल, और इसके ऊपर मेरा पूरा तन समर्पित है, मेरा जीवन समर्पित है, और साथ में जो मेरे पास अमूल्य वस्तुएं हैं, जो भी मेरी अमूल्य वस्तुएं हैं, अनमोल वस्तुएं हैं, वो सारी वारा अमोलक मोल। भगवान श्री कृष्ण के ऊपर मैंने अपना तन ही नहीं, अपना संपूर्ण जीवन ही नहीं, बल्कि अपनी समस्त अनमोल वस्तुएं भी न्यौछावर कर दी हैं, पूरी तरह से समर्पित कर दी हैं। उनके सामने ये सारी चीज़ें क्या हैं? फीकी हैं। उनका नाम मैंने ले लिया है, उनकी भक्ति को मैंने अपना लिया है, वही मेरे लिए सबसे अनमोल वस्तु है। मीरा को प्रभु दर्शन दीजिए। meerabai कहती है कि हे प्रभु, आप मुझे दर्शन दीजिए। पूरब जन्म की कोल, कोल यानी कि प्रण, ये जो प्रण है ये मेरा इस जन्म का नहीं है कि आप मुझे दर्शन देंगे, ये तो जन्म जन्म का बंधन है, ये तो पुराने जन्म के ही मेरे कर्म है कि आप मुझे अपने दर्शन दें। meerabai कहती है कि हे प्रभु, अपने पिछले जन्म के किए हुए वचन का पालन कीजिए और मुझे अपने दर्शन दीजिए। मीरा को लगता है कि उनका भगवान श्री कृष्ण के साथ जो संबंध है वो इस जन्म का नहीं है, बल्कि पुराने जन्मों का है, जन्म जन्म का है, और उन्होंने वचन दिया था उनको, उनको ऐसा लगता है, ये उन्होंने जांच परख लिया है कि वो मुझे दर्शन देंगे, तो वो यहाँ पर मनुहार करती है कि आप मुझे अपने दर्शन दीजिए, मुझे जन्म मरण के बंधन से मुक्त कर दीजिए, मुझे भी प्रेम का प्रतिदान दीजिए, मैं पूरी तरह से आपके चरणों में समर्पित हूँ, आप भी मेरे प्रेम को स्वीकार कर लीजिए। आगे आप देख सकते हैं पद संख्या बारह से व्याख्या पूछी जाती है, आपके पाठ्यक्रम में इसको शामिल किया गया है। यहाँ पर meerabai कहती है, राणा जी महाने या बदनामी लगे मीठी। हे राणा जी, ये जो बदनामी है, समाज में जो मेरी निंदा हो रही है, जो आलोचना हो रही है, ये अब मुझे बुरी नहीं लगती, ये मीठी लगती है, अब मुझे भाती है, क्योंकि संसार जो है वो हमेशा ही कोई अलग काम करने वाले संसार हमेशा ही अच्छा कार्य करने वाले व्यक्ति की निंदा करता है, तो ये बदनामी ये बदनामी अब मुझे प्रभावित नहीं करती, ये मुझे मीठी लगती है। कोई निंदी कोई बिंदी, कोई निंदी कोई मेरी निंदा करता है, कोई बिंदी यहाँ पर कोई आलोचना करता है, कोई बुरा भला कहता है, मैं चलूँगी चाल अनूठी, मैं अपनी अलग चाल को, अनूठी चाल को नहीं छोड़ूंगी। मैं अपने भिन्न मार्ग पर, भगवान श्री कृष्ण की भक्ति के मार्ग पर जो कि अनूठा है, जो कि मेरे लिए अनमोल है, उसके ऊपर मैं चलना चाहती हूँ। उसको मैं किसी भी कीमत पर नहीं छोड़ना चाहती, क्योंकि संसार की जो बदनामी है, संसार की जो आलोचना है, संसार जो मुझे बुरा भला कहता है, अब उन बातों से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। साकडली सेरिया जन मिलिया क्यों कर फिरूं अपूठी। साकडली क्या होता है? बहुत ही संकरी, बहुत ही तंग गली। तो भगवान श्री कृष्ण की जो भक्ति है, जो प्रेम की गली है, वो बहुत ही संकरी है, उस पर हर कोई व्यक्ति नहीं चल सकता। उस पर चलने के लिए बहुत ही संघर्ष करने पड़ते हैं। कांटों से भरी हुई गली में चलकर मैंने भगवान श्री कृष्ण को प्राप्त किया है। बहुत ही संघर्षों का सामना करके, बहुत ही कष्टों का सामना कर इस प्रेम भक्ति को मैंने प्राप्त किया है। क्यों कर फिरूं अपूठी, क्यों कर फिरूं अपूठी। अब उस मार्ग को, उस भक्ति को मैं छोड़ नहीं सकती हूँ, चाहे मेरे सामने किसी भी प्रकार का कोई भी संकट क्यों ना आए। ये जो संकरी गली है, प्रेम भक्ति की जो संकरी गली है, कांटों से जो भरी हुई है, जो बहुत ही संघर्षों से भरी हुई है, उस पर चलकर मैंने प्रेम का नाता जोड़ा है। भगवान श्री कृष्ण से मैं पूरी तरह से संतुष्ट हूँ। भगवान श्री कृष्ण ही मेरे जीवन का आधार है। अब मैं किसी भी कीमत पर उसको छोड़ नहीं सकती हूँ। सत्संगति, साधु संतों की मैं संगति करती हूँ। माँ म्यान सुनेछी, म्यान में एक ही तलवार रह सकती है, तो मेरे मन में भी भगवान श्री कृष्ण की भक्ति ही रह सकती है, कोई दूसरी बात मेरे मन में नहीं आ सकती है। तो साधु संतों की मैं संगति करती हूँ। साधु संतों की संगति से, सत्संग से मैंने अनूठा ज्ञान प्राप्त किया है। उसका आनंद अलौकिक है, अनिर्वचनीय है, उसका वर्णन मैं नहीं कर सकती। और जो दुष्ट हैं, जो दुर्जन लोग हैं, दुर्जन लोगों ने दीठी, दुर्जन लोगों ने ये भक्ति जो है वो देख ली है और उसको ईर्ष्या भाव से देखते हैं, मेरी अनेक प्रकार से निंदा करते हैं, आलोचना कहते हैं, मुझे चरित्रहीन कहते हैं, मुझे कुल नासनी कहते हैं, लेकिन अब मैं इन बातों के ऊपर ध्यान नहीं देने वाली हूँ, क्योंकि मेरी जो भक्ति है वो सच्ची है और मुझे सही मार्ग मिल गया है। मीरा रो प्रभु गिरधर नागर, meerabai कहती है कि मेरे प्रभु केवल गिरधर नागर हैं, दुर्जन जलोजा अंगीठी। जो दुर्जन हैं, जो ईर्ष्यालु हैं, जो मेरी निंदा करते हैं, मेरे बारे में भला बुरा कहते हैं, मुझे प्रताड़ित करते हैं, वो अंगीठी में जाकर जले, यानी कि वो जल जाएं। जलने वाले जलते रहेंगे, लेकिन मैं अपने मार्ग से विचलित नहीं होंगी। मैं भगवान श्री कृष्ण की भक्ति को किसी भी कीमत पर नहीं छोड़ूंगी। मेरा जो दृढ़ निश्चय है वो सभी कान खोलकर सुन लीजिए, मुझे अपने पथ से कोई भी भटका नहीं सकता है, मुझे सच्चे ज्ञान की प्राप्ति हो गई है। मीरा के मन का अज्ञान दूर हो जाता है, उसको अपना लक्ष्य सामने दिखाई देता है। ईश्वर की भक्ति करना ही उसके जीवन का एकमात्र लक्ष्य है। अब उसके मन में किसी प्रकार की कोई दुविधा नहीं है। जो मान मर्यादा है, कुल की मान मर्यादा के नाम पर उसको प्रताड़ित किया जा रहा था, ईश्वर भक्ति के नाम पर उसको रोका जा रहा था, अब उसके मन के सारे बंधन दूर हो गए। आगे तेरहवां पद आप देख सकते हैं, यहाँ पर सामाजिक विरोध की बात की गई है। मीरा को किस प्रकार के विरोध का सामना करना पड़ा, क्योंकि उनकी जो भक्ति का मार्ग था वो इतना आसान नहीं था।
यहाँ पर meerabai कहती है, पग बांध घुंघरिया नाचिरी, कि मैं अपने पैरों में घुंघरू बांध कर, भगवान श्री कृष्ण की भक्ति के घुंघरू बांध कर नाच रही हूँ, मस्त होकर नाच रही हूँ। लोग कहिया मीरा बावरी, लोग कहते हैं कि मीरा बावली हो गई है, मीरा पागल हो गई है, मीरा अपनी सुध बुध खो चुकी है, उसको किसी प्रकार का कोई ज्ञान नहीं है। सासू कहिया कुल नासारी, और मेरी सास जो है वो कहती है कि कुल नासिनी है, क्योंकि जो बहुएं होती हैं, राजपूत परिवार की जो बहुएं होती है, सामंती समाज में इतने साल पहले जो बंधन बनाए गए थे उनका उनको पालन करना पड़ता था, उनको पर्दा करना पड़ता था, घर से बाहर नहीं जा सकती थी, और जो विधवा होती थी उसके ऊपर तो बहुत सारे बंधन लगाए जाते थे। तो उनकी सासू कहती है कि ये तो कुल का नाश करने वाली है, कुल को नष्ट करने वाली है। विखरो प्यालो राणा भेजा पीवा मीरा हासारी। विख यानी कि विष का, जहर का जो प्याला है उनके देवर राणा जी ने भेजा था उनको मारने के लिए, क्योंकि वो परेशान हो गए थे, उनको लगता था ये हमारी कुल की मर्यादा को नष्ट कर रही है और हमारी बातों को नहीं मान रही है। राणा ने उनको बहुत बार किसी कमरे में बंद भी कर दिया था, बहुत प्रताड़ित भी किया था, और एक बार तो ऐसा होता है कि वो जहर का प्याला उसके लिए भेजते हैं। मीरा इस बात को समझ जाती है, लेकिन फिर भी मीरा क्या करती है, पीवा मीरा हास्यारी, हंसते हंसते मीरा क्या कर लेती है, पी लेती है। तणमण वार्या हरि चरणामा, meerabai कहती है कि मैंने अपना तन और मन पूरी तरह से हरि के चरणों में समर्पित कर दिया है, अब मुझे किसी बात का डर नहीं है, चाहे मेरे लिए कोई विष का प्याला क्यों ना भेजे, मैं हंसते हंसते उसको पी लूँगी, क्योंकि मुझे भगवान श्री कृष्ण के ऊपर पूरा भरोसा है। अगर वो मुझे बचाना चाहेंगे तो कोई भी विष मुझे मार नहीं सकता है। दर्शन अमृत प्यास्यारी, दर्शन अमृत प्यासारी, मैं तो भगवान श्री कृष्ण के दर्शन रूपी अमृत की प्यासी हूँ, अब मुझे किसी और चीज़ की कोई प्यास नहीं है, किसी और चीज़ की कोई इच्छा नहीं है। मीरा रे प्रभु गिरधर नागर थारी सरना आस्यारी, सरना यानी कि शरण में, आस्या यानी कि आ गई हूँ। meerabai कहती है कि हे प्रभु, हे गिरधर नागर, मैं तो तुम्हारी शरण में पूरी तरह से आ गई हूँ, चाहे मेरे प्राण ले लो, चाहे अपने दर्शन दे दो, सब कुछ तुम्हारे हाथ में है, मैंने पूरी तरह से अपने आप को तुम्हारी भक्ति में समर्पित कर दिया है। तो यहाँ पर अनेक प्रकार से उनका विरोध किया जाता है। यहाँ पर कुछ कुछ बातों के रूप में उन्होंने संकेत दिया है, ये तो कुछ कुछ संकेत है, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वास्तव में उनके साथ क्या हुआ होगा। अगला पद आप यहाँ पर देख सकते हैं, मीरा का संघर्ष यहाँ पर दिखाया गया है, वही बातें यहाँ पर बताई गई है। meerabai कहती है, राणा जी थे जहर दियो, राणा जी ने, मेरे देवर ने मुझे जहर दिया, मही जानी, मैं पूरी तरह से जानती थी, इसकी मुझे जानकारी थी, ऐसा नहीं है कि मुझे पता नहीं था। जैसे कंचन दहत अगिन में, जिस प्रकार से सोना, कंचन क्या होता है, सोना, दहत यानी कि जलकर, अगिन यानी कि अग्नि में, निकरात वारायाणी, जैसे अग्नि में तपने के बाद जो सोना होता है वो कुंदन हो जाता है, उसकी जो चमक होती है वो बढ़ जाती है। वारायाणी यहाँ पर अर्थ आप देख सकते हैं, बारह वाणी, बारह सूर्यों के समान चमक वाला, यानी कि बहुत ही चमकने वाला सोना कुंदन बन जाता है, बहुत चमकदार बन जाता है जब वो अग्नि में तपता है। तो ये सारे के सारे जो संघर्ष हैं, सारी जो यातनाएं हैं, जो पीड़ाएं हैं, वो मेरे मनोबल को तोड़ नहीं रही हैं, बल्कि मेरी भक्ति को और मजबूत बना रही हैं। चाहे मुझे कोई जहर क्यों ना दे दे, चाहे किसी प्रकार का संघर्ष मुझे क्यों ना करना पड़े, चाहे कितनी भी बदनामी मेरी हो जाए, लेकिन ये सभी मेरी ईश्वर भक्ति में बाधक नहीं है, बल्कि मुझे सोने के समान कुंदन बना रही है।
लोक लाज कुल काण जगत की, जगत में संसार में जो लोक लाज है, जो मर्यादाएं बनाई गई हैं, जो कुल की मर्यादा है, दई बहाए जस पानी, उस सबको मैंने पानी में बहा दिया है। अब मुझे इन बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इन बंधनों से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मुझे सच्चे ज्ञान की प्राप्ति हो गई है। मुझे अपना लक्ष्य सामने दिखाई दे रहा है और मेरा लक्ष्य है भगवान श्री कृष्ण की भक्ति को प्राप्त करना। अपने घर का पर्दा कर ले मैं अबला बोरानी। अपने घर का पर्दा कर ले, यानी कि जिनको लगता है कि मेरी वजह से उनके कुल की मर्यादा नष्ट हो गई है, मैं उनकी कुल नासिनी हूँ, तो वो अपने घर की जो बाकी औरतें हैं उनको पर्दे में रखें। उनके लिए मीरा कहती है कि वो घर की बाकी औरतों को पर्दे में रखें, उनके ऊपर अपनी लोक लाज कुल मर्यादा की बातें थोपे। मैं अबला बोरानी, मैं तो अबला हूँ, बेचारी हूँ, बेसहारा हूँ, मैं तो एक विधवा हूँ। मैं अबला बोरानी, मैं तो एक अबला हूँ, एक पागल अबला हूँ, मेरे ऊपर ये बंधन ना थोपे, अब मैं इनको सहन नहीं कर सकती हूँ। तरकस तीर लगियो मेरे हीरे, हीरे यानी कि मेरे मन में, मेरे हृदय में तरकस का तीर लग गया है, भगवान श्री कृष्ण की भक्ति का तीर लग गया है। गरक गयो संकाणी, गरक यानी कि प्रवेश कर गया है, मेरे हृदय में पूरी तरह से प्रवेश कर गया है। सनकाणी यानी कि मैं संकी हो गई हूँ, मैं पागल हो गई हूँ, मेरे ऊपर अपने बंधन ना लगाए। सब संतन पर तनमन वारो, जो संत हैं, जो साधु हैं, सब संतन पर तन मन वारो, जो साधु हैं, जो संत हैं, उनके ऊपर मैं अपना तन मन न्योछावर करती हूँ, उनका साथ मैं चाहती हूँ, उनके साथ मैं भक्ति करना चाहती हूँ। चरण कंवल लपटानी, सब संतन पर तन मन वारो, साधुओं की संगति मैं करती हूँ, साधुओं की संगति में मुझे सुख मिलता है। चरण कंवल लपटानी, और भगवान श्री कृष्ण के चरण कमलों में पूरी तरह से मैं समर्पित हो गई हूँ, मैंने अपना जीवन अर्पित कर दिया है। मीरा को प्रभु रानी लइए, meerabai कहती है कि प्रभु ने मुझे रानी बना लिया है। दासी अपनी जानी, मैं तो उनकी दासी थी, उनके चरणों की दासी थी, लेकिन उन्होंने मेरी भक्ति को अपना लिया है, मुझे दासी से रानी बना दिया है, अपने मन में स्थान दे दिया है। मेरी प्रीति और मेरी भक्ति का जो पुरस्कार है मुझे मिल गया है, उन्होंने मुझे अपने मन की रानी बना लिया है और इससे बड़ा मेरे ऊपर क्या उपकार हो सकता है, उनकी क्या कृपा हो सकती है। मैं जन्म जन्म से उनकी सेविका हूँ, उनके दर्शनों की अभिलाषी हूँ और भगवान श्री कृष्ण ने मुझे अपना लिया है। यहाँ पर मीरा की माधुर्य गुण से परिपूर्ण भक्ति को हम देख सकते हैं। सोलवा पद आप देख सकते हैं, ये भी व्याख्या के लिए पूछा जाता है। मीरा की भाव दशा यहाँ पर बताई गई है, मीरा कैसा महसूस करती है। meerabai कहती है, हेरी महा दर्द दीवाना, महारा दर्द न जानना कोई। meerabai विरह वेदना के कारण आतुर हो जाती है, व्याकुल हो जाती है और अपनी सखी से कहती है, हे सखी, मेरी जो विरह की वेदना है, भगवान श्री कृष्ण मुझे दर्शन नहीं दे रहे हैं, मेरी जो विरह की वेदना है उसमें मैं दीवानी हो गई हूँ, मैं पागल हो गई हूँ और मेरा जो ये दर्द है, मेरा जो ये दुख है, ये कोई भी नहीं जान सकता। आगे मीरा कहती है, घायल री गत घायल जाना, जो घायल व्यक्ति होता है वही घायल की पीड़ा को समझ सकता है।
जो घायल व्यक्ति होता है वही घायल की पीड़ा को समझ सकता है, यानी कि जिसके मन में पीड़ा होती है वही दूसरे की पीड़ा को समझ सकता है। मेरे मन की जो पीड़ा है, जो विरह की वेदना है, विरह की अग्नि में मैं जल रही हूँ, इस पीड़ा को कोई नहीं समझ सकता, वही समझ सकता है जो मेरे समान भक्त है, जो भगवान श्री कृष्ण की भक्ति में तरस रहा है। हिबड़ी अगण सजोई, हिबड़ी क्या होता है? हृदय होता है, मन होता है, अगण यानी कि अग्नि, सजोई यानी कि सजो कर रखा हुआ है। यहाँ पर मैंने विरह की अग्नि को सजो कर रखा हुआ है, मेरा जो मन है, जो मेरा हृदय है, वो विरह की अग्नि में जल रहा है। जोहर की गत जोहर जानना, जो जोहर करते हैं, जोहर की गत जोहर जानना, तो यहाँ पर जोहर के बारे में जानकारी दी गई है, यानी कि जो बातें हैं, जो जोहर की बातें हम सुनते हैं, पद्मावती का जो जोहर है वो बहुत ही प्रसिद्ध है, उसके ऊपर एक फिल्म भी बनी है। तो यहाँ पर जो जोहर करता है उसकी गत जोहर जानने, जो जोहर करने वाला होता है वही जान सकता है कि अग्नि में जीवित कैसे जला जाता है। तो जो विरह की अग्नि है वो जोहर की अग्नि के समान मुझे जला रही है। क्या जाना जिन खोई, या फिर वही जान सकता है जिसने अपना कोई प्रिय खो दिया है। यहाँ पर दूसरे अर्थ को भी समझा जा सकता है। जोहर की गत जोहर जानना, जो बहुमूल्य हीरा होता है उसको जोहरी ही परख सकता है, जोहरी ही उसकी जांच कर सकता है। तो जोहर के अर्थ में भी आप इसे देख सकते हैं और जोहरी के अर्थ में भी आप इसे देख सकते हैं। क्या जानना जिन खोई, या फिर वही जान सकता है जो अपने बहुमूल्य हीरे को खो देता है, जो अपने किसी प्रिय को खो देता है। तो श्लेष अलंकार की छटा हम यहाँ पर देख सकते हैं। दर्द की मार्या दर दर डोलिया बैद मिला ना कोई। दर्द की मार्या दर दर डोला, और दर्द के कारण मैं दर दर डोल रही हूँ, दर दर भटक रही हूँ, दरवाजे दरवाजे पर मैं जा रही हूँ, लेकिन मुझे कोई भी वैद नहीं मिला है जो मेरे इस दर्द का इलाज कर सके, मेरी इस विरह की पीड़ा को, मेरी इस विरह की अग्नि को बुझा सके। मीरारी प्रभु पीर मिटागा जब वैद सांवरो होई। meerabai कहती है कि जो ये पीर है, जो ये पीड़ा है, विरह की अग्नि जो मुझे जला रही है, जो पीड़ा मेरे मन में उत्पन्न हो रही है, वो तभी मिटेगी जब वैद सांवरो होई, जब श्री कृष्ण वैद के रूप में आएंगे, मुझे अपने दर्शन देंगे, मुझे जन्म मरण के बंधन से मुक्त करेंगे। जब वैद सांवरो होई, कृष्ण मिलन से ही मेरी इस विरह वेदना का अंत किया जा सकता है। इसका एक ही समाधान है कि भगवान श्री कृष्ण के दर्शन मुझे मिल जाएं। उनके आने से, वैद रूप में उनके आने से ही मेरी पीड़ा दूर हो सकती है। बाकी इस पीड़ा को कोई नहीं समझ सकता, केवल वही व्यक्ति समझ सकता है जो मेरी तरह विरह में जल रहा है, मेरी तरह भगवान श्री कृष्ण के लिए तरस रहा है। दृष्टांत अलंकार के माध्यम से meerabai कहती है, जैसे जोहर करने वाले की पीड़ा को जोहर करने वाला ही समझ सकता है, या बहुमूल्य रत्न की जो परख होती है वो जोहरी ही कर सकता है, बिल्कुल वैसे ही मेरे मन की पीड़ा को मेरे जैसा भक्त ही समझ सकता है, मेरे जैसा विरही समझ सकता है, बाकी लोगों के समझ में आने वाली नहीं है। meerabai भगवान श्री कृष्ण के लिए पूरी तरह से पागल हो गई है, पूरी तरह से मतवाली हो गई है, दीवानी हो गई है। meerabai ने अपने विरह की दशा का बहुत ही मार्मिक चित्रण यहाँ पर किया है। राजस्थानी मिश्रित ब्रज भाषा का प्रयोग हम यहाँ पर देख सकते हैं। वियोग श्रृंगार रस का वर्णन यहाँ पर किया गया है। उनकी जो भक्ति है वो माधुर्य गुण से परिपूर्ण है। उन्होंने पति रूप में भगवान श्री कृष्ण की भक्ति की है। तुलसीदास जी अपने आप को दास मानते थे भगवान राम का, सूरदास अपने आप को उनका सखा मानते थे, भगवान श्री कृष्ण का सखा मानते थे। लेकिन मीरा की जो भक्ति है वो अनूठी है, सबसे अलग है। और भक्तिकालीन साहित्य में मीरा की जो भक्ति है, मीरा के जो पद हैं वो बहुत ही श्रेष्ठ हैं।
हिंदी साहित्य जगत की अमूल्य निधि हम इन्हें कह सकते हैं। आज भी मीरा के पदों को उतने ही प्रेम भाव से गाया जाता है। वीडियो की शुरुआत में भी हमने बात की थी कि राजस्थान की बहुत सारी युवती जो हैं वो विवाह नहीं करती हैं, बल्कि भगवान श्री कृष्ण को ही अपने पति रूप में स्वीकार कर लेती हैं और पूरी विधि विधान से उनके साथ फेरे ले लेती हैं। तो आज भी उनकी भक्ति को हम महसूस कर सकते हैं। इतने सालों के बाद भी उनके पदों को हम गाते हैं। तो meerabai का जो स्थान है हिंदी साहित्य जगत में वो अनमोल है, श्रेष्ठ है, सर्वश्रेष्ठ है। meerabai के पद हिंदी साहित्य जगत में अमूल्य निधि हैं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करती हूँ मीरा के पद आपको समझ में आए होंगे। थोड़ा सा ध्यान से आप एक बार पढ़ लेते हैं तो इनकी व्याख्या करना हमारे लिए आसान हो जाता है। आपकी परीक्षाओं के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। मिलते हैं किसी और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ किसी नए वीडियो में। तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और खुश होकर अपनी परीक्षाओं की तैयारियाँ करते रहिए। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।